जय हिंद aspirants, this is Divyanshu Pandey and welcome you all in this session. Indian Army अब वर्ल्ड के डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस में अपने Defence Wings को इस्टेब्लिश करने वाली है। तो ये Defence Wings है क्या और हमारी सेना अपने आप को जियोपॉलिटिकल लेवल पे कैसे और भी ताकतवर करेगी, इसके बारे में हम आज के इस क्लास में जानेंगे। शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि Indian Army ने अभी अपने चाणक्य डिफेंस डायलॉग की शुरुआत की है और इसी डिफेंस डायलॉग में chief of the army staff general Manesh Manoj Pande के द्वारा एक बड़ा बयान दिया गया। इन्होंने कहा है कि हम अपने defence cooperation को आउटरीच करने के लिए और अपने नेबरिंग कंट्रीज के साथ जितने भी फॉरेन फ्रेंडली कंट्रीज हैं वहां पर जो है अपने Defence Wings को इस्टेब्लिश करेंगे। और ये काफी बड़ी न्यूज है क्योंकि अब भारत जो है अमेरिका, रशिया, यूके, फ्रांस की तरह जो है अपने Defence Wings को विश्व के अलग-अलग लोकेशन पर इस्टेब्लिश करने जा रहा है। ऐसा क्यों? क्योंकि हम जानते हैं कि भारत की जो जियोपॉलिटिकल कंडीशन है वो इंप्रूव होती चली जा रही है, जहां पर अब हमको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारे पास है कि हम अपने जितने भी हमारे शिपमेंट्स होती हैं उनकी सुरक्षा करें कि उसमें किसी प्रकार की स्मगलिंग ना हो और जियोपॉलिटिकल टेंशन आपकी अराइज ना हो, इसीलिए हम अपनी प्रेजेंस सभी जगह पर रखें, मेनली आपका इंडो पैसिफिक रीजन पर। तो इन्होंने इस बात को Chanakya defence dialogue Manekshaw centre New Delhi में आपका कहा और कहा कि नेशनल सिक्योरिटी इवेंट हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट है, इसलिए जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में बढ़ते चैलेंजेस हैं, जहां पर हम इसराइल हमास, रशिया यूक्रेन का वॉर को देख रहे हैं, उसी प्रकार से हमको चाहिए कि हम अपने डिफेंस एस्टेब्लिशमेंट को स्ट्रेटेजिक एरिया में काफी इंप्रूव करते चले जाएं। और हमें अभी नीड है कि हम अपने जो हमारा हार्ड पावर है उसको भी जो है बेहतर तरीके से इस्तेमाल कर सके। अभी आपने देखा कि जो रशिया यूक्रेन का वॉर चल रहा है उसमें भारत के क्या स्टैंड है और इसराइल हमास के युद्ध में भारत का क्या स्टैंड है। तो इससे सबक लेते हुए हमारे आर्मी कमांडर कॉन्फ्रेंस भी किए जा रहे हैं, उसमें भी इस मुद्दे को उठाया जा रहा है और Indian Army के चीफ के द्वारा भी ये चीज कह दिया गया है। अभी हाल ही में जो चाणक्य डिफेंस डायलॉग हुआ है उसमें भारत के उपराष्ट्रपति श्री जगदीप धनखड़ आपके मौजूद थे, जहां पर उन्होंने कहा कि डिफेंस स्ट्रेटजीज को प्रोडक्टिव प्लेटफॉर्म पर रखने के लिए और कोलाबरेटिव पार्टनरशिप करने के लिए Indian Army की और साथ ही साथ हमारी जो क्लॉ की पहल है कि साउथ ईस्ट एशिया में हम कैसे अपने मिलिट्री स्ट्रेंथ को ग्रो करें, उसमें चाणक्य डिफेंस डायलॉग की भूमिका सबसे अहम रहेगी। चाणक्य डिफेंस डायलॉग की शुरुआत 26 अक्टूबर को आपकी की गई थी और अब ये रेगुलर बेसिस पे आपका इस प्रकार की टॉक्स कंडक्ट किया जाएगा, जहां पर जितने भी हमारे वेटरन्स हैं या फिर नेशनल सिक्योरिटी एक्सपर्ट हैं वो अपनी राय रखते हैं, जिससे कि हमको काफी कुछ सीखने को आपका मिलता है। वहीं पर जितने भी आपके एक्सचेंज ऑफ इंसाइट्स और डिस्कशंस होते हैं क्रिटिकल सिक्योरिटी मैटर्स पे, वो हमारे नेशन को एक स्ट्रेटेजिक अवेयरनेस प्रोवाइड करते हैं, जिससे कि सिर्फ आर्मी के ही नहीं बल्कि हम आम नागरिक भी उनके इन बातों को जानकर समझकर तैयार हो सके। मेनली जो हमारे एसएसबी एस्पिरेंट्स हैं, अगर वो इस टॉक को देखेंगे, फॉलो करेंगे, तो उनको काफ़ी कुछ जियोपॉलिटिकल सिचुएशन के बारे में पता चलेगी। साथ ही साथ ये भी पता चलेगा कि हमारी Armed Forces किस प्रकार से आपका कार्य किया करते हैं। और इन्होंने इस स्पेशल एड्रेस को चाणक्य डिफेंस कॉन्क्लेव में आपका दिया है। चलिए जानते हैं कि भारत अपने डिफेंस स्ट्रेटेजिक लोकेशंस को, Defence Wings को कैसे आपके स्टैब्लिश करेगा। इस मैप को आप देख पा रहे हो, मेनली ये इंडियन ओशियन का रीजन है। अब देखिए इस इंडियन ओशियन के रीजन में ये पूरा रीजन आपका यहाँ से कवर होता है और इसको हम कवर करते हुए ऑस्ट्रेलिया की तरफ जाते हैं। और आपको याद होगा 2017 में भारत ने अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, जापान के साथ मिलकर क्वाड नामक एक ग्रुप बनाया था, जिसको हम क्वाड सिक्योरिटी डायलॉग ग्रुप कहा करते हैं, जिसके माध्यम से इंडो पैसिफिक की सिक्योरिटी को करना मकसद था। अभी हम देख रहे हैं कि जियोपॉलिटिकल टेंशन्स आपकी जिस प्रकार से इंक्रीज हो रही हैं, साथ ही साथ मालदीव्स ने अब ये कह दिया है कि Indian Army को जो है मालदीव्स को खाली करना होगा, तो उसके प्रकार उस लिहाज से जो है हमारी टेंशन्स और बढ़ जाती हैं, क्योंकि साउथ चाइना सी से China चाहता है कि वो इंडो पैसिफिक रीजन पर, मेनली इंडियन ओशन पर अपने प्रभुत्व को और भी जमाए। तो इसलिए हमको ये जरूरत पड़ेगी कि जैसे अफ्रीका में जिबूती की तरफ, मोजाम्बिक की तरफ, मालदीव्स, श्रीलंका, बांग्लादेश की तरफ हम अपने नेवल प्रेजेंस को इंक्रीज कर सकें, जिसमें नेवी और आर्मी दोनों की भूमिकाएं काफी अहम रहेंगी। तो इसलिए जो डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रेटेजिक लोकेशन है वहां पर हमारी आर्मी डिप्लॉयड रहेगी। अब जैसे हमारा सबसे फ्रेंडली नेशंस ओमान है, तो वहां पर भी हम आपकी काफी एक्सरसाइज किया करते हैं। और भारत भी चाहेगा कि ईरान के चाबहार पोर्ट से, ओमान के सलाह पोर्ट से, दक्म पोर्ट से हम अपने प्रेजेंस बनाए रखें, जिससे कि China पाकिस्तान को एक साथ हम एक ही समय में काउंटर कर सकें अगर ऐसी कोई ज़रूरत पड़ती है। तो काफ़ी बड़ा बयान दिया गया इनके द्वारा। अभी Indian Army ने ये नहीं बताया कि हम कहां-कहां अपने मिलिट्री प्रेजेंस को, Defence Wings को इस्टेब्लिश करेंगे, लेकिन मेनली ये रीजन आपका इंडो पैसिफिक का ही रहेगा, जहां पर भारतीय सेनाएं आग कार्यरत रहेंगी और अपने नेशनल सिक्योरिटी को बढ़ाने में पूरा योगदान देंगे। आप सभी defence aspirant SSB crack exam के इंटरव्यू और रिटन कोर्सेज में एनरोल होकर अपनी तैयारी बेहतर करें। वॉरियर टेन कोड का यूज कर लें, जिससे कि आपको टेन परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट मिलता जाए। जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।